लीजिए सुनिए मोहनदास करमचंद गांधी यानी महात्मा गांधी की आत्मकथा सत्य के साथ मेरे प्रयोग के दूसरे भाग के बाईसवें अध्याय धर्म निरीक्षण का वाचन। वाचन समीर गोस्वामी का है। इस प्रकार मैं हिंदुस्तानी समाज की सेवा में ओतप्रोत हो गया। उसका कारण आत्मदर्शन की अभिलाषा थी। ईश्वर की पहचान सेवा से ही होगी, ये मानकर मैंने सेवा धर्म स्वीकार किया था। मैं हिंदुस्तान की सेवा करता था, क्योंकि वो सेवा मुझे अनायास प्राप्त हुई थी। मुझे उसे खोजने नहीं जाना पड़ा था। मैं तो यात्रा करने, कठियावाड़ के षड्यंत्रों से बचने और आजीविका खोजने के लिए दक्षिण अफ्रीका गया था, पर पड़ गया ईश्वर की खोज में, आत्मदर्शन के प्रयत्न में। ईसाई भाइयों ने मेरी जिज्ञासा को बहुत तीव्र कर दिया था। वो किसी भी तरह शांत होने वाली ना थी। मैं शांत होना चाहता तो भी ईसाई भाई बहन मुझे शांत होने न देते, क्योंकि डरबन में मिस्टर स्पेंसर वॉल्टन ने, जो दक्षिण अफ्रीका के मिशन के मुखिया थे, मुझे खोज निकाला। उनके घर में मैं कुटुंबी जैसा हो गया। इस संबंध का मूल प्रिटोरिया में हुआ समागम था। मिस्टर वॉल्टन की रीत नीत कुछ दूसरे प्रकार की थी। उन्होंने मुझे ईसाई बनने को कहा हो सो याद नहीं, पर अपना जीवन उन्होंने मेरे सामने रख दिया और अपनी प्रवृत्तियां, कार्यकलाप मुझे देखने दिए। उनकी धर्मपत्नी बहुत नम्र परंतु तेजस्वी महिला थी। मुझे इस दंपत्ति की पद्धति अच्छी लगती थी। अपने बीच के मूलभूत मतभेदों को हम दोनों जानते थे। ये मतभेद आपसी चर्चा द्वारा मिटने वाले नहीं थे। जहां उदारता, सहिष्णुता और सत्य होता है, वहां मतभेद भी लाभदायक सिद्ध होते हैं। मुझे इस युगल की नम्रता, उद्यमशीलता और कार्यपरायणता प्रिय थी, इसलिए समय समय पर मिलते रहते थे। इस संबंध ने मुझे जागृत रखा। धार्मिक पुस्तकों के अध्ययन के लिए जो फुर्सत थी अब असंभव थी, पर जो थोड़ा समय बचता उसका उपयोग मैं वैसे अध्ययन में करता था। मेरा पत्र व्यवहार जारी था। रायचंद भाई मेरा मार्गदर्शन कर रहे थे। किसी मित्र ने मुझे नर्मदा शंकर की धर्म विचार पुस्तक भेजी। उसकी प्रस्तावना मेरे लिए सहायक सिद्ध हुई। मैंने नर्मदा शंकर के विलासी जीवन की बातें सुनी थी। प्रस्तावना में उनके जीवन में हुए परिवर्तनों का वर्णन था। उसने मुझे आकर्षित किया और इस कारण उस पुस्तक के प्रति मेरे मन में आदर उत्पन्न हुआ। मैं उसे ध्यानपूर्वक पढ़ गया।
मैकमूलर की हिंदुस्तान क्या सिखाता है पुस्तक मैंने बड़ी दिलचस्पी के साथ पढ़ी। थियोसॉफिकल सोसाइटी द्वारा प्रकाशित उपनिषदों का भाषांतर पढ़ा। इससे हिंदू धर्म के प्रति आदर बढ़ा। उसकी खूबियां मैं समझने लगा, पर दूसरे धर्मों के प्रति मेरे मन में अनादर उत्पन्न नहीं हुआ। वॉशिंगटन अरविंद कृत वॉशिंगटन अरविंग कृत मोहम्मद का चरित्र और कार्लाइल की मोहम्मद स्तुति पढ़ी। मोहम्मद पैगंबर के प्रति मेरा सम्मान बढ़ा। जरथुस्त्र के वचन नामक पुस्तक भी मैंने पढ़ी। इस प्रकार मैंने भिन्न भिन्न संप्रदायों का थोड़ा बहुत ज्ञान प्राप्त किया। मेरा आत्मनिरीक्षण बढ़ा। जो पढ़ा और पसंद किया उसे आचरण में लाने की आदत पक्की हुई। अतएव हिंदू धर्म से सूचित प्राणायाम संबंधी कुछ क्रियाएं जितनी पुस्तक की मदद से समझ सका उतनी मैंने शुरू की, पर वे मुझे सधी नहीं। मैं उनमें आगे न बढ़ सका। सोचा था कि वापस हिंदुस्तान जाने पर उनका अभ्यास किसी शिक्षक की देखरेख में करूंगा, पर वो विचार कभी पूरा नहीं हो सका। टॉलस्टॉय की पुस्तकों का अध्ययन मैंने बढ़ा लिया। उनकी गास्पेल्स इन ब्रीफ यानी नए करार का सार, व्हाट टू डू यानी तब क्या करें आदि पुस्तकों ने मेरे मन में गहरी छाप डाली। विश्व प्रेम मनुष्य को कहां तक ले जा सकता है, इसे मैं अधिकाधिक समझने लगा। इसी समय एक दूसरे ईसाई कुटुंब के साथ मेरा संबंध जुड़ा। उसकी इच्छा से मैं हर रविवार को वेरीलाइन गिरजे में जाया करता था। अक्सर हर रविवार की शाम को मुझे उनके घर भोजन भी करना पड़ता था। वेरीलाइन गिरजे का मुझ पर अच्छा असर नहीं पड़ा। वहां जो प्रवचन होते थे वे मुझे शुष्क जान पड़े। प्रेक्षकों में भक्तिभाव के दर्शन नहीं हुए। ये ग्यारह बजे का समाज मुझे भक्तों का नहीं बल्कि दिल बहलाने और कुछ रिवाज पालने के लिए आए हुए संसारी जीवों का समाज जान पड़ा। कभी कभी तो इस सभा में मुझे बरबस नींद के झोंके आ जाते। इससे मैं शर्माता, पर अपने आसपास भी किसी को ऊँघते देखता तो मेरी शर्म कुछ कम हो जाती। अपनी ये स्थिति मुझे अच्छी नहीं लगी। आखिर मैंने इस गिरजे में जाना छोड़ दिया। मैं जिस परिवार में हर रविवार को जाता था, कहना होगा कि वहां से तो मुझे छुट्टी ही मिल गई। घर की मालकिन भोली परंतु संकुचित मन की मालूम हुई। हर बार उनके साथ कुछ ना कुछ धर्म चर्चा तो होती ही रहती थी। उन दिनों मैं घर पर लाइट ऑफ एशिया पढ़ रहा था। एक दिन हम ईसा और बुद्ध के जीवन की तुलना करने लगे। मैंने कहा, गौतम की दया देखिए, वो मनुष्य जाति को लांघ कर दूसरे प्राणियों तक पहुंच गई थी। उनके कंधे पर खेलते हुए मेमने का चित्र आंखों के सामने आते ही क्या आपका हृदय प्रेम से उमड़ नहीं पड़ता? प्राणी मात्र के प्रति ऐसा प्रेम मैं ईसा के चरित्र में नहीं देख सका।
उस बहन का दिल दुखा। मैं समझ गया। मैंने अपनी बात आगे न बढ़ाई। हम भोजनालय में पहुँचे। कोई पाँच वर्ष का उनका हंसमुख बालक भी हमारे साथ था। मुझे बच्चे मिल जाएँ तो फिर और क्या चाहिए। उसके साथ मैंने दोस्ती तो कर ही ली थी। मैंने उसकी थाली में पड़े मांस के टुकड़े का मजाक किया और अपनी रकाबी में सजे हुए सेब की स्तुति की। निर्दोष बालक पिघल गया और सेब की स्तुति में सम्मिलित हो गया। पर माता, वो बेचारी दुखी हुई। मैं चेता, चुप्पी साध गया। मैंने चर्चा का विषय बदल दिया। दूसरे हफ़्ते सावधान रहकर मैं उनके यहाँ गया तो सही, पर मेरे पांव भारी हो गए थे। मुझे ये न सूझा कि मैं खुद ही वहाँ जाना बंद कर दूँ और ऐसा न करना उचित जान पड़ा। पर उस भली बहन ने मेरी कठिनाई दूर कर दी। वे बोली, मिस्टर गांधी, आप बुरा ना मानिएगा, पर मुझे आपसे कहना चाहिए कि मेरे बालक पर आपकी सोहबत का बुरा असर होने लगा है। अब रोज मांस खाने में आनाकानी करता है और आपकी उस चर्चा की याद दिलाकर फल माँगता है। मुझसे ये ना निभ सकेगा। मेरा बच्चा मांसाहार छोड़ने से बीमार चाहे ना पड़े, पर कमज़ोर तो हो ही जाएगा। इसे मैं कैसे सह सकती हूँ? आप जो चर्चा करते हैं, वो हम सयानों के बीच शोभा दे सकती है, लेकिन बालकों पर तो उसका बुरा ही असर हो सकता है। मिसेज, मुझे दुख है। माता के नाते मैं आपकी भावना को समझ सकता हूँ। मेरे भी बच्चे हैं। इस आपत्ति का अंत सरलता से हो सकता है। मेरे बोलने का जो असर होगा, उसकी अपेक्षा मैं जो खाता हूँ या नहीं खाता हूँ, उसे देखने का असर बालक पर बहुत अधिक होगा। इसलिए अच्छा रास्ता तो यह है कि अब से आगे मैं रविवार को आपके यहाँ ना आऊँ। इससे हमारी मित्रता में कोई बाधा न पहुंचेगी। बहन ने प्रसन्न होकर उत्तर दिया, मैं आपका आभार मानती हूँ। अभी आप सुन रहे थे मोहनदास करमचंद गांधी यानी महात्मा गांधी की आत्मकथा सत्य के साथ मेरे प्रयोग के दूसरे भाग के बाईसवें अध्याय धर्म निरीक्षण का वाचन। वाचन समीर गोस्वामी का था।